Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एनटीए ने नीट का एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज़ कर दिया है। इसको Step by step कैसे fill करना है इस Video में मैं आपको बताऊंगा। आप इसको अपने लैपटॉप, मोबाइल से आप खुद भी भर सकते हैं या फिर इसको साइबर कैफ़े से भी भरवा सकते हैं, लेकिन एक बार पूरी आप Step by step इसका प्रोसेस समझ लीजिए ताकि अगर आप साइबर कैफ़े में भी इसको fill करवाते हैं तो कोई प्रॉब्लम ना हो। इस बार एनटीए ने नीट के एप्लीकेशन फॉर्म में थोड़ा सा चेंजिंग किया है, यानी कि पार्टिकुलर से सारे सेम ही हैं, लेकिन उनको जो अरेंजमेंट किया है वो थोड़ा सा अलग है। इसकी वेबसाइट भी इस बार थोड़ा सा चेंज हुई है। पहले इसकी website N T A NEET dot nic dot in हुआ करती थी, लेकिन इस बार NEET dot N T A dot nic dot in इसकी वेबसाइट है। तो जैसे ही इसकी वेबसाइट पर हम visit करेंगे, इस प्रकार का आपको इंटरफेस दिखाई देगा। इसमें हम नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इसमें फिल रजिस्ट्रेशन फॉर्म लिखा है, इस पर हमने क्लिक करना है। तो जैसे ही इस पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म के लिए फर्स्ट में न्यू रजिस्ट्रेशन दिखाई देगा, सेकंड में वो प्रोसेस दिखाई देगा जो आपने पहले अगर रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो ये सेकंड वाला प्रोसेस करना है। आपके पास में यूज़र आईडी पासवर्ड आ चुके हैं तो फिर आप ये सेकंड वाला ऑप्शन ले सकते हैं, only registered candidate sign in का जो ऑप्शन है। तो हम सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। इसमें आपको फीस वगैरह की डिटेल दिखाई देगी। इंफॉर्मेशन बुलेटिन को आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें यह दिखाया गया है कि ये फॉर्म फोर स्टेप में पूरा होगा, registration, application form, image upload और फी पेमेंट। तो इस प्रकार से ये चार स्टेप में फॉर्म पूरा होगा। तो सबसे पहले हम रजिस्ट्रेशन करते हैं। तो रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, आप इनको इंस्ट्रक्शंस को पढ़ लें, नहीं तो मैं इसमें साथ-साथ ये आपको बताता जाता हूँ कि आपने क्या-क्या fill करना है। इसके बाद में चेक बॉक्स पर आपने चेक करना है जिस पे I have downloaded information bulletin लिखा है, इस पर आपने चेक करना है और क्लिक here to proceed पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक here to proceed पर क्लिक करेंगे, आगे आपको अपने पर्सनल डिटेल्स डालनी होगी। यहाँ पर सबसे पहले कैंडिडेट नेम डालना है, इसके बाद में फादर नेम डालना है, मदर नेम डालना है और डेट ऑफ बर्थ डालनी है।
ये जो चारों ऑप्शन हैं ये आपने टेंथ की मार्कशीट के अनुसार डालने हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि टेंथ की मार्कशीट में स्टूडेंट का नाम आ, कुछ थोड़ा सा किसी का सरनेम लगा होता है, ट्वेल्थ की मार्कशीट में थोड़ा सा अलग हो जाता है। तो इसमें आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। एडमिशन के टाइम में ये एफिडेविट लग जाता है कि मेरा नाम ये है, गलती से ट्वेल्थ की मार्कशीट में नाम ये हो गया है। तो आपने जो यहाँ फिल करना है वो टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर आपने ये फॉर्म फिल करना है। तो आपने सबसे पहले कैंडिडेट नेम टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग लिखना है, फादर नेम लिखना है और मदर नेम लिखना है। यह मैंने आपको लिख के बता दिया है। इसको आप कैपिटल लेटर में भी लिख सकते हैं, जो मैंने लिखा है फर्स्ट कैपिटल, बाकी स्मॉल तो सेंटेंस केस में भी लिख सकते हैं, लेकिन आप कैपिटल में लिखेंगे तो बेटर रहेगा ये। इसके बाद में आप डेट ऑफ बर्थ लिख दें अपने, इसके बाद में जेंडर लिख दें, मेल फीमेल, इसके बाद में नेशनलिटी इंडियन या फिर अदर कंट्री से हैं। इसके बाद में आप इसमें अपने पहचान आधार कार्ड से या वोटर आईडी कार्ड जो भी है आपका, उसका एक बार सेलेक्ट करके इसके फोर डिजिट लिख दें लास्ट में। तो इस प्रकार से ये आपकी डिटेल भरें। इसके बाद में आप प्रेजेंट एड्रेस भरना है आपको यहाँ जहाँ आप प्रेजेंट में रह रहे हैं। जैसे मान लो आप कोटा में स्टडी कर रहे हैं, दिल्ली में स्टडी कर रहे हैं, तो यहाँ आप दिल्ली या कोटा का एड्रेस भर सकते हैं। और परमानेंट एड्रेस जैसे आपका घर का है तो वो भर सकते हैं इसमें। तो आप ये दोनों एड्रेस सेम भी भर सकते हैं, ये कोई इतना बड़ा इश्यू नहीं है। जैसे आप कोटा में पढ़ाई कर रहे हैं और दोनों एड्रेस में आप प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस में घर का एड्रेस भर रहे हैं तो कोई इतना बड़ा इश्यू नहीं है, आप भर सकते हैं इसमें। तो आप इसमें वर्तमान एड्रेस भर दें। इसके बाद आपका अगर परमानेंट एड्रेस भी सेम है तो ये चेक बॉक्स पर क्लिक कर दें सेम एज प्रेजेंट एड्रेस पर, तो आपको फिर ये प्रेजेंट एड्रेस भरना नहीं होगा इसमें। तो ये आप क्लिक कर दें इस पर, अदरवाइज इस पर आप भरना चाहें तो प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस अलग-अलग भी भर सकते हैं इसमें। इसके बाद आपको एक पासवर्ड चूज करना है। मैंने यहाँ आपको भर के बता दिया है कि किस प्रकार से आपने एड्रेस भरना है, तो इस प्रकार से आप ये एड्रेस भर सकते हैं। इसमें आपने मोबाइल नंबर देना है, मोबाइल नंबर आपने वही देना है, उस पर कोड आएगा, ओटीपी आएगा, जो आपका फंक्शनल मोबाइल नंबर है वही देना है, उस पर कोड आएगा, वो आगे वेरीफाई होगा। ईमेल आईडी भी आपका जो फंक्शनिंग ईमेल आईडी है आप अपना दे सकते हैं, अपने पेरेंट्स का दे सकते हैं, उस पर कोड आएगा, वो वेरीफाई होगा। तो आप इसमें जो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी देंगे वो फंक्शनल मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपने देना है।
इसके बाद में आपने पासवर्ड चूज करना है। तो इसमें पासवर्ड चूज के लिए ऊपर आपने पासवर्ड लिखना, फिर कंफर्म पासवर्ड लिखना है, फिर सिक्योरिटी क्वेश्चन लिखना है, फिर उसका आंसर देना है सिक्योरिटी क्वेश्चन का, और इसमें कैप्चा कोड डाल के सबमिट करना है। मैं आपको बता दूं, पासवर्ड के लिए मैं आपको एक हिंट दे दूं कि इसमें एक कैपिटल वर्ड होना चाहिए, एक इसमें स्मॉल वर्ड होना चाहिए। तो मैंने कैपिटल वर्ड जैसे जी अपने नाम से दे दिया जी, और ये बाकी छोटे में दे दिया। इसके बाद में स्पेशल करेक्टर होना चाहिए, एट द रेट हो गया, एंड हो गया, डैश हो गया, तो मैंने यहाँ at the rate of special character दे दिया। इसके बाद में फिगर होना चाहिए, तो मैंने अपना डेट ऑफ बर्थ का फिगर यहाँ पर दे दिया। तो इस प्रकार से मैं आपको ये हिंट दे रहा हूँ कि एग्जाम्पल के तौर पर आप इस प्रकार का पासवर्ड आप चूज कर सकते हैं, बना सकते हैं ये। इसके बाद में इसमें जो सिक्योरिटी क्वेश्चन है वो आपको बाद में काम आता है, जब आप पासवर्ड भूल जाते हैं, फॉरगेट पासवर्ड करते हैं, तो सिक्योरिटी क्वेश्चन और उसका आंसर डाल के आपका पासवर्ड है वो फॉरगेट हुआ रिट्राइव हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर नेबर्स पेट नेम में अपना नाम डाल दिया है। यहाँ एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, आप अपने फर्स्ट स्कूल का नाम भी यहाँ डाल सकते हैं। ये एक मैं आपको बता दूं कि ये जो आप पासवर्ड और ये सिक्योरिटी पिन जो लिख रहे हैं यहाँ पर, उसको डायरी में नोट कर लें ताकि ये आपको फ्यूचर में काम आएंगे। इसके बाद में नीचे इसमें सिक्योरिटी पिन दिए हुए हैं, ये सिक्योरिटी पिन कैप्चा कोड डाल के हम सबमिट करेंगे तो ये हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है। यहाँ लिखा हुआ है आपने फाइनल सबमिट करना है क्या, तो इसको क्लोज करके ये आपने डिटेल वेरीफाई करनी है, my name, father name, mother name, date of birth, gender, address और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, इन पर टिक कर देना है और I agree पर क्लिक करना है। यानी कहने का मतलब ये डिटेल्स आपने पूरी चेक कर ली हैं और आप इससे एग्री हैं। I agree पर क्लिक करके इसमें आगे दो ऑप्शन दिए गए हैं, एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म और फाइनल सबमिट। अगर इसमें आपने कुछ एडिट करना है तो एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे आप, वापस पूरा फॉर्म आपका ओपन हो जाएगा, उसमें आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद में सेम कार्रवाई आप यस करके इसको प्रोसीड कर सकते हैं। तो जैसे ही आप यस करेंगे फाइनल सबमिट आपका फॉर्म हो जाएगा। तो यहाँ आपका जो फर्स्ट स्टेप है रजिस्ट्रेशन फॉर्म का वो कंप्लीटेड लिखा आएगा। यहाँ पर इस प्रकार का व्यू आएगा, एक नीचे एप्लीकेशन फॉर्म लिखे आएंगे। इन एप्लीकेशन फॉर्म को आप डायरी में नोट कर लें। एप्लीकेशन फॉर्म, पासवर्ड और सिक्योरिटी क्वेश्चन की जरूरत पड़ेगी आपको बाद में, तो ये तीनों चीज आप डायरी में नोट करके रख लें। इसके बाद में अपना फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो चुका है रजिस्ट्रेशन फॉर्म का। अब इसमें लेफ्ट साइड में वेरीफाई मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दिया गया है, तो इनको हमने वेरीफाई करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर वेरीफाई मोबाइल नंबर जो लिखा है इस पर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम क्लिक करेंगे हमारे मोबाइल नंबर के ये सिक्स डिजिट दिए हुए हैं, इसमें नीचे सिक्योरिटी पिन है, ये इंटर सिक्योरिटी पिन में ये डाल के इसमें सेंड ओटीपी करेंगे तो हमारे मोबाइल में ओटीपी आ जाएगा। यहाँ पर हम चेंज मोबाइल नंबर यानी कि अपने मोबाइल नंबर भी चेंज कर सकते हैं। तो जो आपका ओटीपी आया है, वन टाइम पासवर्ड आया है, इसमें आपने फिल करना है, वेरीफाई पर क्लिक करना है तो आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। इसी प्रकार से ईमेल आईडी भी वेरीफाई करना है तो वेरीफाई ईमेल आईडी पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे सेम प्रोसीजर आपका ईमेल आईडी लिखा होगा, आपने सिक्योरिटी पिन यहाँ कैप्चा कोड डालना है, उसके बाद सेंड ओटीपी करना है तो आपके मेल पर ओटीपी आ जाएगा, वो आप यहाँ फिल करके वेरीफाई करेंगे तो आपका ईमेल आईडी वेरीफाई हो जाएगा और इस प्रकार का मैसेज आएगा। इसके बाद में आपने होम पर क्लिक करना है। तो जैसे ही होम पर क्लिक करेंगे हम वापस होम पेज पर आ जाएंगे। तो इस प्रकार से आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म भी कंप्लीट हो चुका है, मोबाइल नंबर भी वेरीफाई हो गए हैं, ईमेल आईडी भी वेरीफाई हो गया, इनके सामने वेरीफाइड लिखा हुआ आ रहा है। अभी हमने नेक्स्ट स्टेप कंप्लीट करना है। नेक्स्ट स्टेप है एप्लीकेशन फॉर्म का। मैं आपको यहाँ एक बात और बता दूं कि अगर आपका यहाँ फॉर्म फिल करते समय लाइट चली जाती है या ऑफ हो जाता है, स्क्रीन ऑफ हो जाता है, यानी कि आपको दोबारा से करना है, तो फिर आप फर्स्ट वाले स्टेप में दोबारा जाएंगे, जहां मैंने आपको शुरू में दो ऑप्शन बताए थे, एक न्यू रजिस्ट्रेशन का और एक ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन रजिस्टर्ड कैंडिडेट का। तो आपने ऑलरेडी रजिस्टर्ड कैंडिडेट वाले पर आपने जो एप्लीकेशन नंबर आ रखे हैं आपके पास, वो एप्लीकेशन नंबर डालने हैं। उसके बाद में जो आपने पासवर्ड सेट किया है वो पासवर्ड डालना है और सिक्योरिटी पिन डालने के बाद में आपने जैसे ही लॉगिन करोगे तो इस प्रकार इस स्टेप में वापस पहुंच जाओगे आप, यानी कि जहां तक आपने स्टेप कंप्लीट किया है वहां पर आप वापस पहुंच जाएंगे जैसे ही दोबारा लॉगिन करेंगे। तो अभी इसमें आप साथ साथ इसको चेंज पासवर्ड भी कर सकते हैं, लॉग आउट भी कर सकते हैं। होम में जाएंगे तो ये जो आपकी आखिरी स्टेप फिल की हुई है उसमें आप आ जाएंगे। हमने यहाँ ओनली रजिस्ट्रेशन फॉर्म कंप्लीट किया है, मोबाइल नंबर वेरीफाई किया है, ईमेल आईडी वेरीफाई किया है। अभी नेक्स्ट स्टेप है एप्लीकेशन फॉर्म का। तो एप्लीकेशन फॉर्म के स्टेप के लिए यहाँ पर आगे आपने कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म लिखा हुआ है, उस पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे, कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार की डिटेल आपके पास में आ जाएगी, यानी कि आपने जो फिल किया है वो डिटेल आपके पास यहाँ आ जाएगी। कैंडिडेट नेम आपने फिल कर रखा है वो आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी, इसके बाद में जेंडर आ जाएगा, फादर नेम आ जाएगा, मदर नेम आएगा यहाँ पर, और नेशनलिटी आ जाएगा यहाँ पर। इतना तक आपने पहले रजिस्ट्रेशन में फिल किया है तो वो डिटेल यहाँ इस एप्लीकेशन फॉर्म में दिखाई देगी। अब हमें आगे नेक्स्ट की स्टेप फिल करनी है, तो आपने वो स्टेप यहाँ वो स्टेट फिल करना है कि आपने ट्वेल्थ क्लास कौन से स्टेट में पास की है या फिर आप अपेयरिंग हैं, तो इस स्टेट का नाम लिखना है। तो मैं राजस्थान में ट्वेल्थ क्लास पास की है या ट्वेल्थ में अपेयरिंग हूँ, तो यहाँ राजस्थान स्टेट सेलेक्ट कर दिया है। इसके बाद में आपकी कैटेगरी कौन सी है, U R, O B C, E W S, S C, S T. ये देखो यहाँ पर अगर ओ बी सी आप सेलेक्ट करते हैं तो जो सेंट्रल लिस्ट में आपकी ओ बी सी में नाम है तभी आप ओ बी सी सेट करेंगे। अदरवाइज आप अगर आपका स्टेट में ओ बी सी है, सेंटर में ओ बी सी नहीं है, तो आप उस कंडीशन में आप you are fill करना है अगर आप सेंटर में ओ बी सी में नहीं आते हैं। तो इस प्रकार से आप अपने कैटेगरी यहाँ फिल करें। इसके बाद में आपने यहाँ पर आगे देना है कि अगर आप पीडब्ल्यूडी यानी कि जो फिजिकल हैंडीकैप हैं तो आपने यहाँ यस करना है, अदरवाइज आपने यहाँ पर नो कर देना है। अगर आप ये इसमें जो डायबिटीज़ अगर आप पेशेंट हैं तो यहाँ यस करना है, अदरवाइज नो करना है। इसके बाद में आप कंट्री फिल करना है आपका, और कंट्री फिल करने के बाद आपने आगे ड्रेस कोड, जो इसमें ड्रेस कोड दिए हुए हैं उनके अलावा आप अगर पहन के जाना चाहते हैं तो आपने यस करना है, अदरवाइज नो करना है। मैं आपको यहाँ समझा दूँ, ड्रेस कोड जो कैंडिडेट जैसे मुस्लिम कैंडिडेट हैं या फिर सिख कैंडिडेट हैं, वो पगड़ी या कृपान पहन के जाना चाहते हैं, मुस्लिम कैंडिडेट बुर्का वगैरह पहन के जाना चाहते हैं, तो वो इसमें यहाँ यस कर सकते हैं कि आप इसमें जो आपकी पारंपरिक पोशाक है वो पहन के जाना चाहते हैं तो आप इसमें यस कर सकते हैं, क्योंकि आपको फिर बाद में अगर आपने यस किया है तो एडमिट कार्ड में या फिर एग्ज़ाम के टाइम में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप अपने पारंपरिक पोशाक पहन सकते हैं। अब इसमें हम आगे देखें तो इसमें नेक्स्ट में है इसमें अप्लाई फॉर, यानी किसके लिए करना है, नीट के लिए ऑलरेडी इसमें सिलेक्टेड है, नीट के लिए हम अप्लाई कर रहे हैं। यहाँ क्वेश्चन मीडियम, जो पेपर का क्वेश्चन है वो आपने यहाँ ध्यान से भरना है। जो स्टूडेंट इंग्लिश से हैं वो इंग्लिश मीडियम कर सकते हैं, हिंदी से हैं वो हिंदी मीडियम कर सकते हैं। हिंदी मीडियम और अदर लैंग्वेज वाले कैंडिडेट का जो पेपर आता है वो इंग्लिश के साथ साथ उनकी रीजनल लैंग्वेज में आता है जो सिलेक्ट करते हैं। लेकिन इंग्लिश अगर आप सेलेक्ट करोगे तो ओनली इंग्लिश में ही पेपर आएगा। तो आप अपने रीजनिंग लैंग्वेज के अनुसार आप सेट कर सकते हैं, गुजराती, मराठी जो भी है।
इंग्लिश या हिंदी करना चाहें तो आप इसमें सेलेक्ट कर लें Question paper का मीडियम। इसके बाद में आपने चार एग्ज़ाम सिटी यहाँ चूज करने हैं। वो कौन से स्टेट में है पहले उसका नाम लिख देना है, ड्रॉप डाउन में स्टेट का नाम आ जाएगा और उसके बाद में नेक्स्ट मतलब सामने इसके जो एग्ज़ाम सेंटर एग्ज़ाम सिटी है स्टेट का, वो एग्ज़ाम सिटी आ जाएगा। एग्ज़ाम सेंटर तो एडमिट कार्ड में हमें पता लगेगा। तो इस प्रकार से आप प्रेफरेंस वाइज चार एग्ज़ाम सिटी भर दें। मैं आपको बता दूं कि जो आप फर्स्ट में एग्ज़ाम सिटी भरते हैं वही दिया जाता है, एनटीए द्वारा वही दिया जाता है। कोई रेयर कंडीशन होती है कि कोई सेंटर लास्ट में नहीं बचता है तो अदर सिटी में दे दिया जाता है, बाकी वही जो फर्स्ट में भरते हैं वही दिया जाता है। इसमें एग्ज़ाम सिटी है वही अलॉट किया जाता है। पिछले वाले केसों में ये देखने में आया है। अभी यहाँ पर आपको एजुकेशनल डिटेल फिल करनी है। एजुकेशनल डिटेल में ट्वेल्थ की एजुकेशनल डिटेल फिल करनी है। इसमें आपने जो आपका पास स्टेटस, यानी कि आप इस साल ट्वेल्थ में अपेयरिंग हैं या पास कर चुके हैं। पिछले साल अगर आपने पास कर लिया है, इस साल तो अभी रिजल्ट आया नहीं है काफ़ी स्टेट बोर्ड्स का। अगर ये इससे पहले आपका फॉर्म फिल करने से पहले रिजल्ट आता है तो आप पास भी कर सकते हैं, अदरवाइज अपेयरिंग कर सकते हैं आप अगर इस साल ट्वेल्थ का एग्जाम दे रहे हैं। तो मान लो मैं इस बार ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दे रहा हूँ, मैंने यहाँ अपेयरिंग कर दिया है, तो इसमें जो अपेयरिंग का ईयर है वो ऑटोमेटिक 21 सेलेक्ट होके आ जाएगा। और इसमें जो कोड हैं, ये क्वालिफिकेशन एग्ज़ाम कोड है, वो कोड वन आएगा। कोड वन का मतलब है कि आप इस साल अपेयरिंग हैं इसमें। इसके बाद आपने स्कूल का कौन सी जगह है, आपका बोर्ड कौन सा है, इसके बाद में जो इसमें योग्यता है, इसमें आपकी परीक्षा स्टेट कौन सा है, इसके बाद में डिस्ट्रिक्ट कौन सा है जिसमें आपने स्कूल में एग्ज़ाम दी है, इसके बाद इस स्टेट बोर्ड का नाम लिखना है। रिजल्ट मोड में कुछ नहीं लिखना आपने। रोल नंबर अगर आप पास कर चुके हैं तो रोल नंबर लिखना है, अदरवाइज इसको ब्लैंक छोड़ दें क्योंकि रोल नंबर अब की बार एग्जाम लगा नहीं है तो स्टूडेंट के रोल नंबर आए नहीं हैं। अभी स्कूल और कॉलेज का आपने एड्रेस लिखना है और उसका पिन कोड लिखना है। ये तो आपने अपेयरिंग की कंडीशन में लिखना है कि आप इस साल ट्वेल्थ में हैं और इस साल ट्वेल्थ क्लास का रिजल्ट आया नहीं है, पास करेंगे। अगर आपने ऑलरेडी पास कर रखा है ट्वेंटी या फिर नाइनटीन में, एटीन में, सेवनटीन में, तो यहाँ पर आपने पास्ट लिखना है। फिर कौन से साल में आपने पास किया है वो लिखना है। और ये एलिजिबिलिटी कोड इसमें सेवन तक हैं, जो क्वालिफाइंग कोड हैं वो सेवन तक हैं। तो इसमें फर्स्ट में तो जो कोड वन है वो अपेयरिंग स्टूडेंट के लिए हो गया। कोड टू है जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास कर ली फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी से, उसके लिए कोड टू है। बाकी आप इसमें अगर कोड टू देते हैं बाकी स्टूडेंट भी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपेयरिंग वालों को कोड वन देना है, बाकी को टू दे सकते हैं। और इसमें जो बीएससी फ़र्स्ट ईयर में कोड फाइव दे सकते हैं, सेकेंड ईयर फाइनल में है वो कोड सिक्स दे सकते हैं। बाकी ये कोड का मैं अलग से एक वीडियो बना के समझा दूँगा, लेकिन अगर इसमें आप अपेयरिंग में हैं तो कोड वन दे सकते हैं और अगर आप पास कर लिया तो कोड टू देने से भी कोई इसमें मिस्टेक नहीं है। अगर आप बीएससी फ़र्स्ट ईयर में तो कोड फाइव दे दी, इसका कोड का मैं अलग से एक वीडियो बना दूँगा तो आप वो देख लेना इसमें। इसके बाद में roll number, school number, school pin code, school address वो सेम है, वो आप इसमें फिल कर सकते हैं आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। इसके बाद में नीचे सिक्योरिटी पिन दिए हैं, ये सिक्योरिटी पिन आपने इंटर करने हैं, कैश सेंसिटिव है, कैश सेंसिटिव का मतलब कैपिटल में है तो कैपिटल में लिखना है, स्मॉल में तो स्मॉल में लिखना है। उसके बाद आपने सबमिट कर देना है। तो जैसे ही आप सबमिट करेंगे, रिव्यू पेज आएगा कि आपने क्या फाइनल सबमिट करना है या फिर इसमें वेरीफाई करना है। तो आगे ये ऊपर डिटेल दी गई है, इन इन डिटेल्स को आप दोबारा से वेरीफाई कर लें, जैसे my name, father name, mother name, date of birth, gender, category, question paper medium, इसके बाद एग्जामिनेशन सिटी और एजुकेशनल डिटेल, इनको फिर दोबारा से फिल कर लें, इन पर टिक कर दें और I agree पर क्लिक करें। तो जैसे ही आप I agree पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार का डिक्लेरेशन फॉर्म आएगा। इसमें अगर आपने कुछ मिस्टेक कर दी फॉर्म में तो एडिट एप्लीकेशन फॉर्म डाटा पर क्लिक करके आप दोबारा से उसको सही कर दें। उसके बाद में फाइनल सबमिट कर दें, I agree पर क्लिक करके फाइनल सबमिट कर दें और यस पर क्लिक कर दें इसको। तो जैसे ही यस पर क्लिक करेंगे, आपके एप्लीकेशन फॉर्म का जो स्टेप है, सेकंड स्टेप, वो कंप्लीटेड दिखाई देगा यहाँ पर। तो ये आपका होम पेज आ जाएगा, यहाँ पर ये कंप्लीटेड दिखाई देगा। अगर आप यहाँ पर इस एप्लीकेशन फॉर्म में एडिट करना चाहते हैं तो एडिट एप्लीकेशन फॉर्म लिखा है, अदरवाइज अपलोड डॉक्यूमेंट्स पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही अपलोड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करेंगे, आपके ये चार प्रकार के डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, चार प्रकार की Image upload करनी है। सबसे पहले आपको पासपोर्ट साइज का Photograph, जो छोटा Photograph होता है उसमें 80% फेस आपका दिखाई देना चाहिए और विदाउट मास्क होना चाहिए वो। तो एक तो पासवर्ड साइज का Photograph, एक पासपोर्ट साइज का Photograph, ये आपने इसमें देना है। एक तो पोस्ट कार्ड साइज का, एक पासपोर्ट साइज का। इसके बाद में आपने जो बाएं हाथ के अंगूठे का इमेज है वो डालना है और आपने सिग्नेचर करने हैं। तो इस प्रकार से ये अपलोड करने हैं आपने। तो जैसे जैसे ये आप अब यहाँ चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में जहाँ पर भी ये रखा हुआ है फ़ोटो, अंगूठे का निशान, हस्ताक्षर और इसमें पोस्ट कार्ड साइज़ का Photograph, तो वहाँ से आप सेलेक्ट करके इसमें डायमेंशन दिया गया है उसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। यहाँ अपलोडेड डॉक्यूमेंट्स आगे दिखाई देगा व्यू में, आप व्यू पर क्लिक करके जो आपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया है, जो Image upload की है, उसको आप व्यू भी कर सकते हैं। लास्ट में यस करना है आपको। अब मैं आपको बता दूं कि Photograph के लिए देखो आप पासपोर्ट साइज का जो Photograph है 10 से 200 के बी के बीच में आपने अपलोड करना है। पोस्ट कार्ड साइज का जो Photograph है, बड़ा जो Photograph होता है फोर इंटू सिक्स का, वो भी टेन के बी से 200 के बी के बीच में होना चाहिए। अब इन पर एक बात यह है कि एक एक दो हज़ार इक्कीस यानी कि फर्स्ट जनवरी 21 के बाद का फोटो होना चाहिए, उसके पहले का फोटो लिया हुआ नहीं होना चाहिए। आ, कैप और गोगल्स नहीं पहने होने चाहिए और 80% जो फेस है वो कवर होना चाहिए। आपके जो ईयर्स हैं और वो बिल्कुल क्लियरली विजिबल होने चाहिए और वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए फ़ोटो का। और फ़ोटो पे अपना आप नाम भी लिख सकते हैं, यानी कि फ़ोटो टेकन डेट तो होना ही होना है, वो डेट तो आपने लिखनी ही है। फ़ोटो पर आप नाम लिख के वाइट बैकग्राउंड होना ज़रूरी है। मैं आपको यहाँ बता दूं कि आपके पिछले साल वाले ये फ़ोटो आप यूज़ करना ठीक नहीं है, आप एक नया फ़ोटो बनवा लें और वो फ़ोटो आप 10-12 कॉपी प्रिंट करके रख लें, क्योंकि आपको वो एडमिशन के टाइम में भी काम आएंगे, एग्जामिनेशन के टाइम में भी काम आएंगे, तो वो फ़ोटो पर आप डेट प्रिंट करवा लें। तो इस प्रकार से फ़ोटो अपलोड कर दें आप। तो ये फ़ोटो का हो गया। इसके बाद में आपने जो सिग्नेचर करने हैं वो सिग्नेचर 4 से 30 के बी के बीच में अपलोड करने हैं और ये आपके रनिंग हैंड में होने चाहिए। जैसे कैपिटल लेटर में लिख देते हैं, कुछ अपना वैसे ही नाम लिख देते हैं, तो थोड़ा सा क्या है कि फुल सिग्नेचर रनिंग हैंड में होने चाहिए इसमें। और ये जो सिग्नेचर हैं आप वाइट पेपर पर ब्लैक इंक पेन से करके रख लें और फिर उसको स्कैन करें। तो इसी प्रकार से आप इसमें अपलोड कर सकते हैं इनको। इसके बाद में जो आपका थंब इम्प्रेशन है वो भी 10 से 200 के बी के बीच में होना चाहिए इसमें। और आप ये लेफ्ट हैंड का जो थंब है वो एक वाइट पेपर पर लगा करके उसको स्कैन करके उसके बाद में इसको आप अपलोड करें तो बेटर रहेगा। तो इस प्रकार से ये आप चारों Image upload कर दें। अपलोड करने के बाद में जैसे ही आप इस पर सबमिट पर क्लिक करेंगे, आगे आपका डॉक्यूमेंट्स अपलोड का जो स्टेप है वो कंप्लीट हो जाएगा और यहाँ कंप्लीटेड लिखा आएगा। अभी आपके पास में बचेगी सिर्फ एक ही स्टेप है, वो है एप्लीकेशन फ़ीस पेमेंट। तो आपकी कैटेगरी के अनुसार आपकी फ़ीस पेमेंट होगी। इसमें you are category के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। E W S O B C candidate हैं उनके लिए ये वन थाउजेंड फोर हंड्रेड है और S C S T candidate जो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं उनके लिए एट हंड्रेड फीस है। ये आप अगर उसमें कैटेगरी डालोगे तो ये फीस ऑटोमेटिक सेलेक्ट होके आएगी। तो यहाँ फीस लिखा है, कितनी फीस पे करनी है। आगे आपने यहाँ पर पे Examination fees रुपीज़ लिखा होगा कैटेगरी के अकॉर्डिंग, उस पर क्लिक करना है आपने। तो जैसे ही उस पर आप क्लिक करेंगे तो इसको आप नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं, कार्ड से भी कर सकते हैं। तो इसमें select mode of payment online लिखा होगा, प्रोसीड फॉर पेमेंट पर आपने क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ किस पेमेंट प्रोवाइडर से आपने इसको पेमेंट करना है वो लिखा आएगा। S B I S B I debit card से है या नेट बैंकिंग से है, केनरा बैंक से है, आई सी आई सी है, एच डी एफ सी है या फिर पेटीएम से भी आप इसको कर सकते हैं। तो जैसे ही इसमें आप एक ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, प्रोसीड फॉर पेमेंट लिखा आएगा, उस पर आपने क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपका पेमेंट हो जाएगा, आपके अकाउंट से पैसे कट जाएंगे। और जैसे ही आप होम पेज पर आएंगे तो ये आपको चारों स्टेप कंप्लीट लिखी आएगी, यानी कि आपका फॉर्म कंप्लीट हो चुका है। नीचे लिखा हुआ you have completed all the steps of online application form, now download the confirmation page. नीचे आपका एप्लीकेशन फॉर्म लिखा है। अब नीचे इसमें एक टैब दिया है डाउनलोड कंफर्मेशन पेज, इसको आपने प्रिंट करके रख लेना है। ये बाद में भी काम आएगा, एग्जाम के टाइम में, एडमिशन के टाइम में भी कंफर्मेशन पेज काम में आएगा। ये फ्यूचर रेफरेंस के लिए आपके काम में आएगा, तो आप इसको यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड कर लें। तो डाउनलोड करेंगे तो इस प्रकार का ये पेज दिखाई देगा। इसमें सारी डिटेल लिखी हुई है। ये कंफर्मेशन पेज लिखा हुआ है ऊपर, इसमें name, father name, mother name, date of birth, जो आपके एग्जाम सिटी आपने सेलेक्ट किया है वो लिखे हुआ मिलेगा। इसमें आपकी फ़ोटो सिग्नेचर और लेफ्ट थंब इम्प्रेशन, ये सारी डिटेल्स इस पर होगी। तो आप इसका प्रिंट करके रख लें। अगर प्रिंट की सुविधा नहीं है तो आप इसको मोबाइल में भी सेव करके रख सकते हैं। इसको आप बाद में भी प्रिंट ले सकते हैं, इतना बड़ा कोई इश्यू नहीं है। इसको मोबाइल में भी सेव करके रख लें या फिर इसमें बाद में भी प्रिंट कंफर्मेशन पेज का ऑप्शन आता है, तब भी आप इसको प्रिंट करके ले सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपने नीट का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं घर बैठे। आप अपने आप से भी फिल कर सकते हैं, साइबर कैफ़े से भी अगर फिल करवाएंगे तो ये सारी डिटेल एक बार चेक कर लें वहाँ। और ये जो आप के पास में कोई प्रॉब्लम आ रही है, अगर कुछ प्रॉब्लम आती है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने में तो कमेंट्स में मेरे को लिख सकते हैं, मैं उसका सॉल्यूशन देने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। आपको फिर से एक बार इंफॉर्मेशन ब्राउचर की डिटेल्ड के बारे में बता दूंगा, क्या-क्या उसमें इस बार कुछ चेंजिंग हुआ है, और इसके बाद में आपको एलिजिबिलिटी कोड के बारे में भी एक वीडियो बना के बता दूंगा कि आपने किस प्रकार से एलिजिबिलिटी कोड इसमें फिल करना है। तो और कोई अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं, मैं आपके कमेंट्स का ज़रूर जवाब दूंगा। और मिलेंगे फिर नई जानकारी के साथ में। आप स्टडी करते रहें। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो फिर आप कमेंट्स में ज़रूर लिखें। इसी के साथ में मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।
बना आधी घंटा।